बच्चे हमारे मुल्क का मुस्तकबिल हैं, लेकिन हकीकत में वो मुस्तकबिल से बढ़कर हैं। बच्चे आज और इसी वक्त ही अपनी कौम को बदल सकते हैं। मेरा ख्याल है कि अगर हम ये बात समझ लें तो हम इनकी ज़िंदगियों में सरमायाकारी करने के लिए आने वाले वक्त का इंतज़ार करने के बजाय अभी से कदम उठाएंगे, क्योंकि हम ये समझ क्योंकि हम तो ये समझते हैं कि ओ, इन्हें बड़ा होने में तो अभी दस साल लगेंगे। असल में ये हम पर मुनहसिर है कि वो किस तरह बढ़ेंगे और वो क्या बन जाएंगे। ये इस बात पर मुनहसिर है कि हम आज और अभी उनकी ज़िंदगियों में क्या सरमायाकारी करते हैं। और अगर हम अपने माशरे में तब्दीली चाहते हैं तो हमें बच्चों ही से इब्तिदा करनी होगी। मेरा ख्याल है कि हम बच्चों को नज़रअंदाज कर देते हैं। हम बच्चों को खेल और तफरीह के मशाग़िल तो फ़राहम करना चाहते हैं, मगर हम कम उम्री में उनकी तरबियत करने की अहमियत को नहीं जान पाते। हम ये जान ही नहीं पाते कि खुदा उन्हें अभी से अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है। हम ये समझते हैं कि उन्हें सिर्फ़ खुदा का कलाम सिखाए जाने की ज़रूरत है, लेकिन खुदावंद के साथ उनका ज़ाती ताल्लुक़ कायम करने में हम उनकी रहनुमाई नहीं कर पाते। लेकिन यही तो हमारी गलती है। मेरे लिए फ़िक्र की एक और बात यह है कि कलीसियाई तारीख़ हमारे निसाब में कहाँ है और असल में तो वो कहीं पे भी नहीं है। यही वजह है कि हमारे बच्चे हमारे माज़ी के अहम और मशहूर शख्सियात और माशरे पर उनके असरात के बारे में ज़्यादा नहीं जानते। खुदा ने माज़ी में भी बच्चों को कौम को जगाने और मुतहर्रिक करने के मकासद के लिए इस्तेमाल किया है। जैसे Bible में योशिय्याह बादशाह है, जिसने आठ साल की उम्र में अपनी कौम की रहनुमाई की। मैं समझती हूँ कि बच्चों के बारे में हमारे नज़रियात हमारी इर्द गिर्द की दुनिया के अमूमी तासुर से बहुत हद तक मुतासर होते हैं। पाकिस्तान में जहाँ अमूमी तासुर और माहौल इस्लाम का है, बच्चों को कोई ख़ास अहमियत नहीं दी जाती। मैं ख़ुद मशरक़ी Germany में पैदा हुई, जो कि communist मुल्क था। वहाँ बच्चों को बुलूग़त तक पहुँचने से पहले कोई ख़ास अहमियत हासिल नहीं थी, क्योंकि वहाँ ये समझा जाता था कि सिर्फ़ बड़े ही माशरे को बदल सकते हैं। लेकिन इसी तरह से तो हम अपने बच्चों की ज़िंदगियों का बहुत सा बेशकीमत वक्त ज़ाया कर देते हैं। दुनिया के बारे में भी हमारा मसीही अमूमी तासुर बहुत मुख्तलिफ़ है, क्योंकि हम यीशु की तालीमात में देखते हैं कि यीशु बच्चों को बहुत अहमियत देता था और ये कि वो उनका एहतराम करता था और वो उन्हें उन पर मुनादी ना करते हुए भी उनसे असल में मोहब्बत रखता था। लिहाजा मसीह का जिस्म होते हुए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपनी तहज़ीब से ज़्यादा मुतासर होने के बजाय बच्चों को Bible की नज़र से देखें। कभी कभी मैं ये सोचती हूँ कि हमारी तहज़ीब ने हमें जो कुछ दिया है वो अच्छा है, लेकिन हो सकता है कि वो हमारे बच्चों के लिए बेहतरीन ना हो।